मनू अभी तुम कहां परो ए भगवान अब कौन सी भाषा में बताऊं तुम्हें जिस भाषा में समझती हूँ ना उसी में बताऊं अरे मैं जेल के गेट के सामने खड़ा हूँ अब ही 15 मिनिट बाखी है वैसे तुम अभी कहां पर हो इस बैंगलोर की ट्राफिक के बारे में तुम मुझसे जादा जानते हो ना मनू मैं भी ओन दवे हूँ हाँ ठीक है ओके अच्छा तुम्हारे भाई का नाम क्या है सचीदानन सर हाँ सचीदानन जिस गुना में कैद है ऐसे बहुत सारे लोग यहां पर कैद हैं करनाटक के हर जेल में ऐसे लोग भरे पड़े हैं अगर आप इसी चुड़ाना चाहते हो तो इसके लिए बहुत सार लग रहा था कि सबके रिष्टदारों को बुला कर यहीं पर धरना कर दू सरकार के पास बहुत पैसा है नब्बे क्या 900 लोगों को जेल में रख सकते हैं पर मैं अपने भाई को जेल में नहीं रहने दूंगा तोड़ा दीरे सुनो अब हमें डीजीपी सापस अपॉंट्मे लेना चाहिए मंगलापुरम जेल वार्डन की रिपोर्ट बहुत फेवरिबल है यह मैं रेकमेंड करके गवर्मेंट को भेजूंगा सर इससे पहले जो यहां बैठते थे वो डीजीपी भी यही बोलते थे और फिर जब लिस्ट आएगा सिर्फ मेरे भाई का नाम नहीं रह वेल आप लोग हो मिनिस्टर से मिलकर एक कंप्लेंट दे दीजे हैं कि कहा हो तुम सॉरी यार दीदी ने गुड़ो को स्कूल से पेक करने के लिए बोला था इसको घर पर ड्रॉप करके आती हूं इतने में तो मिनिस्टर साब यहां से निकल जाएंगे तो इसको भी साथ मे फाइल लेकर आजाते हूं ओके ठीके जल्दी आओ यह फाइल दे देना आजाओ गुड़ीवनिंग अंकल गुड़ीवनिंग ओहो इस बर पप्पो को भी मिलवाने लाए हो बस पहचान नहीं करवाना चाहता इसे भी तो पता चले कि दुनिया किस रंग की है तुम्हारी ब सितार है अब फाइल में आगे पहुचा देता हूं लेकिन कोई उम्मीद मत रखना चलो तुम लोग कई सालों से यहां आते जाते हो इसलिए मैं खुला बता रहा हूं इंटेलिजन्स रिपोर्ट तुम्हारे भाई के अगेंस्ट है यह तो अन्या है सर तुम्हारे भाई को बाहर छोड़ना खातरनाख है दास्ट इंटेलिजन्स रिपोर्ट एक्स्क्यूज मी अब सिर्फ एक ही आदमी तुम्हारी साहिता कर सकता है एडविन मोजिस यह लो इस नंबर पे बात कर लेना गुद मॉर्निंग साहिब सर यह सेंटर से सचिदा नंद के लिए लेटर आया है मुझे ग्राउंड में थोड़ा काम है उसके बाद आके मिलने के लिए कोई ओके सर श्या क्या है मैंने क्या किया है भाई मुझे क्यूं मार रहे हो आखिर मुझे से गल्ती क्या होई तो तुने कुछ नहीं किया बेटा सुवर कहीं के लवा समझा है हुआ हुआ इधर आ मुझसे पंगा हुआ सुवर कहीं के तू और मैं हम दोनों यहां पर सजा काटने आए अगर तूने दुबारा इसके उपर हाथ उठाया तो तुछे काट के फेक दूंगा सुवर कहीं के किया मैंटर चल रहा है क्या मैंटर चल रहा है हुआ अरे तो मंटला होता की काई रासस देता है खर करतास नहीं ताला सुट्टी साथी मंटले मी आओ इस बार रिहाई के लिस्ट में तुमारा नाम भी है कॉंग्रेचुलेशन्स ये लो तुमारे भाई के चिठ्थी मेरे प्यारे भाई इस बार एक गुड्नियूस है आपका रिलीजिंग ओडर मिनिश्टर ने साइन कर दिया है मुझे पूरा यकीन ता भाई कि एक नाएक दिन आपको इंसाफ जरूर मिलेगा और देखिए सिर्फ मैं ही नहीं पूरा घर बहुत खुश है आपके आने की खुशी धूम-धाम से मनाई जाएगी बाकी सब मिलकर बात करेंगे इस स्वतंत्रता दिवस मैं जेल के भार आपका वेट करूँगा अपना ख्याल रखिए आपका छोटा भाई मनौ पूटो मत खिच्वाओं वर्ना मोहरत निकल जाएगा मंडप में नहीं पहुच पाएंगे तू ऐसे खुश हो रहा है जैसे शादी तेरी खुद की हो रही है वरना यह शादी कभी नहीं होती सच्चितानंद बेटा मेरे जमाने के सारे लोग तो परलोग जा चुके हैं नह नहीं तो किसी दोस्त की पोती से तेरी शादी करवा देता मैं आप क्यों मेरे पोते की शादी कराना चाहते हो अभी तो यह अपनी नहीं मा के आने की खुशी में है पापा आप मेक अप नहीं करवाएंगे क्या नहीं बेटा तूने जो मेरा गेट अप बनाए वही काफी है एक डोर से बाद के रखा है भाई मेरे तूने ही हम सब को हाँ बारश ये प्यार की बार जो हम पे है भूलेंगे कैसे उसको आके फिर मिल जा हम को तेरी यादे अनुमोल बाते अनुमोल सुनना चाहों फिर भगवोल खाब हमने जो संग तेरी देखी भाईया खाब वह पूरे करो बहुत हुआ ये चिठी का नाता आ रहे हो वापस ये बादा करो तू ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग सल्या हो तू ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग हो सोने के तार का पेंज रहे चमक इसकी तुम्या ही तो मौसम ऐसे ही बदलता रहेगा जान लो ओ जान लो जो मुठा दिन मेरा संग तेरे जीने का बदला ढंग मेरे पास बुलाती है कोई मिठी धुन ये सुनतो लो हां सुनतो लो छटां देरा है कोशियों का पहरा है साथ नहीं आता हुझो कर दो जूदो चला ठाटर चलो छोड़ो चलो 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 जर्द आरए मुझे गुंडा साबित का दिया मुझे बागल खाले बेच के अच्छे डिवर्स ले लिया और अब शादी करके मसे ले रही है मैं तुझे जिन्दाने चाड़ा अब मार तुंगा मैं तुझे अच्छे जिन्दाने शादी जाओ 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 डेता है परिकर यह इतना मार खा तो तो यह रहा है कुछ समझ मैंने हां रहा है इसने मलम लगाया होगा और चुछी लगाएं यहनों लगनी रहा है यह मार इसके लिए कुछ नहीं है अपनी कई पहले पति को मार कर अंदर आया है ओलाह कोण की एक्या क्या है ऐला दोलंदर ने का फाइदा ही नहीं है चल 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 अरे चल ना कि is है चुपकर इसकी धाली में और खाना डाल दे नेता मत बन क्या भाई मैंने सुना कि तुमने किसी का खून किया है किसी और का गुना अपने सर पे ले लिया है है ना नहीं मैंने ही खून किया है हाँ तु ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग रहो खान और घणी को वाड़न पकड़ कर ले गया है मैं मा लेता हूं सबकुछ मैंने किया है इतना दुष्ट है तेरी तनी हिर्मत तेरे क्राम के बीच में आता है हाँ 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 अजय कर देखके हाँ अजय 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 हो दोल्किए अजय कि रहे कि वी जोड़ाएंग। नहीक है कि बादे आफी खिर नहीं धी कषिड कि अप्टी कि अच्चेवा फ्टी कि अच्छेज कर दोटकी है। अच्छी सब्सकेट इए कम ऑंडेज कर दोड़ का भी दाफ। This court orders that the Prime neck advisor, Satchitan Nandan, be sent to the Central Jail to serve out a double life sentence. झाल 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 कि अंधेरे में क्या किता पड़ रहा है लाइड नी चालू कर सकता अंधेरा का भुवा पता ही नहीं चला अरे सची दानन को अंधेरे में भी दिखाई देता है करियों प्तु करिएगरे में चाल क fluffy dogs type कि द neden आ चली हुआ है को ड़िज दुआ ख tuna कर दो और मुटन और मुटन ऑू, क capac बला कर दो है मेरा भाई कितना सुन्दर है कैसे कोई इतने दिन तक इसे जेल में बंद रख सकता है आव अरे आपको पता है पावर शो और प्रिजन ब्रेक जैसी अमेरिकन टीवी सीरीज है उसमें तो स्टोरी चलती है वो बिल्कुल आपकी जिन्दगी की स्टोरी से मैच करती है अगर इस बार भी आपको नहीं छोड़ते ना तो मैं भी वैसा ही कुछ करता आईए बैठिये मैंने आपसे कहा था ना आप जब भी घर वापस आएंगे आपका धूमधाम से स्वागत करेंगे आपके आने के बाद ही विश्णुबाई शादी करेंगे लड़की भी उनके करेंगे अब आप आगे हैं तो शादी भी ओजाएगी सची बाई कि परेकर अगर कि अचान अटार गनी का मैंने तो पहले ही बोला था बाई अपन को देखते ही पैचान लेंगे कैसे नहीं पैचानते हम तिनों साथ आया इसलिए पैचान है यह क्या बग रहा है हम क्या हमेशा साहले राते हर यहां कि आक त quarterback uz you हम सब लोग एक साथ बॉसी थे मेरा चोटा भाई मनु somewhat had transitioned कि सची भाई एक मिनेट हां अभी आ है सची भाई अपन के वास्ते एक काम आया है कहां पहे बैंगलोर में माजे आपन के लिए बहुत अच्छा ओफर आया भाई मंबाई का कोई ड्रग डीलर है नाम है एडविन मोझेस बैंगलोर में ड्रग की डीलिंग भही करता है करोडों का दंदा है अपना भी फाइदा होगा फिफ्टी-फिफ्टी मैं अभी अभी तो बाहर निकलाओ तुम सम मिलकर मुझे दुबारा अंदर भिजना चाहते हो ज्यादा दिन की बात नहीं है थोड़ा पैसा कमाने के बाद आपन धंदा छोड़ देंगे हां पैसा अपन किसी दूसरे देश में इन्वेस्ट कर देंगे फिर वहीं सेट हो जाएंगे हां जैसे विजे मालिया चोक्सी न बिना ठीक से सोचे समझे गलत रास्ता मत चुल लेना मैं कॉल करूंगा हेलो वो मना करके निकल गया लेकिन उसे कैसे रास्ते पे लाना है मैं अच्छी तरह से जानता हूं कॉल हेलो जहां गया आओ लेकिन प्रफरीद प्रफर्फर्यक्ण करें । बहुँ जो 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 किसे हो बहुँ किसे हो भाया विष्णु आप रिख्णु 162 सचे हो जो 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 हो जो जो जा प्रुम 255 सिर्शन्नों हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशेर अर दिल की बगियां में डर की नहीं है खैर जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशेर अर दिल की बगियां में डर की नहीं है खैर मेरे आसपास रहना ओ सुनले मेरी मैना ओ तेरे दिना सुनी सुनी मेरी है मुडे तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आओ खीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काही को करता है बाते यूँ ही मोर मैं तेरी तु मेरा चारो और हिशा हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पे शेर अर दिल की बागियां में दर की नहीं है खेर है इसे ना इत्राओ खुद का सम जाओ उल्टी बातों से दिल को ना गड़ पाओ ऐसे ना इतना खुद को समझाओ उल्टी बातों से दिल को रागड़ पाओ इन होटों पे अटकी कब से नजर मेरी आजारे पास आजा कर देना कोई जतन तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आओं खीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काहे को करता है पाति यूही मोर मैं तेरी तुमेरा चारो ही शार इन आखों की भाष्या ये आखें ही समझें तरस्ती निगाहे बस तुझको ही ढूडे हो इन आखों की भाष्या ये आखें ही समझें तरस्ती निगाहे बस सुझको ही ढूडे आदीवाने है तेरे सदियों से हम तेरे आजा रहा कहते मिल के रहेंगे सजन तुझे देखे बिना दिल लगता ही नहीं सब कुछ है यही बस तेरी कमी एक पल भी जाती है जो तू कहीं हो दिल धड़के है जोरों से करता है शोर भाई आप यह आराम केजिए मैं महमानों को छोड़ के आता हूँ महया महया कहाँ कहा चले गए तहीं हम्हें कहां चले गए सची भाई क्या हुआ नहीं है क्या मैं कमरे में खोड़ के आया था पतानी कहां चले गए मामा जी भाईया दिखने ही रहे अभी अभी तो बेचारा आया है सोने तो कल मिल ले ना क्या बोल रहे हैं यह बेचारा अकेले सो रहा है उसको सोने भी नहीं देते आपको पता भी है वो इस वक्त अपने कमरे में नहीं है चला जा अगर वो ऐसा है तो उसके उपर हमें सक्त नजर रखनी होगी बेचारा अलग दुनिया से छूट कर आया है ना देखने में आया है कि ऐसे लोग ही आत्मात्या करते हैं ओहो भाई बहन दोनों एक ही जैसे हैं वो भी ऐसा ही नाटक करती थी मैं तो बोल रहा हूं कि देखने में प्लीज प्लीज मनु अंदर से कोई आव बाज आ रहे हैं यहां सो रहे हैं है भाईया मैं है मनो मनो भाईया कि यह क्या भाई यह भी कोई सोने के जगा है वहां लेटकर मैं सो नहीं बारा था मेरे आदत नहीं रही न अच्छा भाईया उठिये थैंक यू फो कमीं डॉक्टर हालो डॉक्टर सुदाकर रेड़ी हालो और यह इनकी वाई नमस्ते भाईया सुनो ना भाईया मैं राजनी भाईया यह मेरी दीदी पलक हाँ नमस्ते मैं का पापा हूं कल्यान कुमार यह मेरी दीदी का बेटा प्पु नमस्ते आप लोग सब यहीं रहते हैं क्या ओ सौरी शादी में आया होंगे मैं भी शादी में आया हूं ठीक है फिर मैं चलता हूं ओके बड़े भाईया करी आण मैंने सब्धालते है अ हुआ है यह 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 इसा क्यों बोल रहे थे वह क्या ना भाई कुछ दिन से बाहार रह रह थे इसी वज़ा से सची भाई हां भाया हां आप रेड़ी होए या नहीं सची दनन दर्वाजा खोल अब हां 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 आपको इतना पसीना क्यों आ रहा है अंदर बहुत गर्मी हो रही जूट बोल रहा है एसी वाले रूम में फिर तुम्हारा एसी खराब हो गया होगा है भाया आप चलिए ना पिता जी कब से पूछ रहे हैं आप लोग जाओ मैं कुछ देर बाद आ जाओंग मन्नु तु जाके जल्दी से सबको तयार कर मैं इसको लेकर आता हूं चल प्रताप यह ना मोहन का बड़ा बेटा सचिदानंद है हलो हाँ यह लड़की का बाप है प्रताप यहां का डिजी पी है यार विल्कम सर प्लीस कम बढ़ जी विष्णु का फादर नैसमीटिं यह सर इस मैं सचिदान वैं इस माय उंकल विजय कुमार हलो हाँ फ्लीस कम यह बहिए कंग उमार यह बहिए जिए मिटिए पोलीस ओपिसर का देख के सलूट मारने का जेल में सिखाया जाता है वह यह कोई और तू कोई मुजरिम नहीं और तू कोई मुजरिम नहीं सब के सब यहां पर भ्यहमान आ रहे हैं हेलो नाइस मीटिंग यू तू दिस इस माइस सची दर्ण पिताजी एक गिलास पानी पीलू आपकी पर्मिशन जाहिए मैं यह जाओंगा जल्दी जाओ ठीक है हे अ पानी पीने के लिए भी दुसरों से टेस्स करवा के पीते कितना क्या पालतो का नाटा के एक मिनिट सर मुझे गिलास पानी पीना है सर मेरे को सर बोल रहे है क्या लगता है अच्छे दिन आ गए यहलो सर पीलो ना पानी के लिए कोई पूछता है क्या प्यास नहीं पूछ रही है चल रख नेचे आये सर पिता जी मुझे अभी कि अभी लगु शंका के लिए जाना होगा कपसे पानी पी रहा है तो निकालना ही पड़ेगा उदर सामने टॉलेट है जा जल्दी यह जेल से आने के बाद हर काम के लिए पर्मिशन मांगता है हाँ जेल ने तो इसे बिगाड के रख दिया है पूल कुछ पूल कि अभी है जाओ में जाओ अरे चाहू ना अब मैं जाओ जाओ ना जाओ अगे जाए जूता निखालकि अगे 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 आशिर्वात्त दो अगे कि अ हाँ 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 कि हाँ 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 तर भिशनू अब लगता है तुम्हारे बहां पुलिस में है पुलिस में तो नहीं है लेकिन पुलिस वालों से बहुत ही अच्छी जमती है उनकी ऐसा कह सकती हो कैसे है ठीक हुँ एक मिठा अहां बेटी बोलो पापा मैंने उस ऑफिसर को देखा पूरा हॉल तो ऑफिसर से भरा पड़ा है तुम किस ऑफिसर की बात कर रही हो बेटी अरे जिसने मुझे पहले बचाया था वो कमांडो ग्रूप वाला ऑफिसर उसे तुमने कहां पर देखा यहीं पर वो अच्छा पापा मैं चलती हो ठीक है चलती चलो अरे कहां तुम इदर आओ सची कि यावाज कहां से आरे गराज में से आवाज आरे सर लगता है करें कोई है शटल का ताला तोड़के अंदर गया है चावी तो मेरे पास है सर अध्यान से सुनिए लगता है वो सेव तोड़ अरे बाहर कोई सभड़ा होगा नषट नहीं न्युम्तब मैं इंगलिश पिछर में अमस्तु अ कि it धार साब लगता कोई कार्चुर है अगर कार्चुर होता तो कोई और कार हो दा छुरा था बंदकार से क्या कर रहा है इसे पता नहीं होगा बहार निकल की ना उसको एक रैप्टा मारते ना कौन है नीचे संभाल किया उसके हाथ में हतोड़ाई शायद चल बहार निकल भाईया आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं मैंने सोचा थोड़ा कारी ठीक कर देता हूं अब अंधेरे में कौन कार बनाता है बेटा नीचे जाते वक्त तो उजाला था अंधेरा का भूह पता ही नहीं चला ठीक है मैं समझ गया चलो अब यहां से मैंने सोचा कि मन्नू ले जाओ इसे कमरें यह यह अब सब्सक्राइब अब फट्टू कि इस सचिदानन से मैं पहले भी मिल चुकी हूं मैंने तुम्हें पहले बताया था ना जब मैं उटी में पढ़ती थी एक टेरिस ग्रूप में मुझे अगवा कर लिया था तो फिर एक कमांडो आपरेशन में पुलिस ने मुझे बचाया था उस कमांडो ग्रूप में सचीदानन भी थे ऐसा तो होई नहीं सकता लगता है त अच्छी भाई तो जेल में थे वह भी पूरे चौबिस साल अच्छान में सबसे पीछे चलो चलो पीच्छा पीचा पीच्छा ए लाइन कभी नी तोड़नी चाहिए जो पहले आया वो पहले खायेगा जो बाद में आया उन पीचे खड़ा रहेगा चलो चलो अशूक क्या यह लोग बाहर जाके पढ़के आते ना वहां पर उच नीच बिल्कुल नहीं देखी जाती इसलिए लोग बाहर जाते है सोशिलिजम हाई है आपन पता नहीं यह सोशिलिजम कब सिखेंगे इह है यह आत्प आप लाइन में ठीक है पिंड़ किया हुआ अंडर चलो क्या हुआ छड़ों आप नोगरों के साथ लाइन लगा के क्यों खा रहे हैं या फींन्पा बॉट इस स्थूड़ंट ख़या इसा कि प्रण आप शुक्क्राइब ट्रण कॉस्ट शुक्राइब कर तंस तो थे तो कि सब्सक्राइब भाइब एग निए या तो की जिए इन द्राइब डश्ट तिस आप शुड़ेंग हें जा इंट स्वा जान जान दों। और है है रात भर वंदणा मुझे एक बात पर लड़ती रही जरा वो देना ही उसका यह कहना है कि आपने कि सी टेरिरिस्ट मेशन पर इसकी जान बचाई है मुझे बचाने के लिए तो मन्नु आया मैं किसी को कैसे बचा सकता हूँ वही तो क्या हुआ भाईया मेरा हो किया ऐसे आचाना क्यों उड़ गए वंदना यह सब क्या चल रहा है यह चूट कैसे लगी जानते हो मुझे बचाते वक्ते नहीं लगी थी क्यों भाईया मैं जूट बोल रही हूं इन्हें बता दो यह जूट नहीं बोल रही वो मैं ही था मुझे अंधेरे में दिखाई देता है यह बात जेलर को पता लग गई थी इसलिए वो हर दिन मेरा इस्तेमाल करने लग गया हर रात को वो लोग कहीं न कहीं मुझे ट्रेनिंग बे ले जाया करते थे मेरे साथ ट्रेनिंग में बहुत सारे कैदी थे और बहुत सारे कटिन मिशन्स पर हम लोग साथ में गए उन्हीं सब कटिन मिशन्स की तरह वो मिशन भी था अंदर सभी के पास हत्यार थे लेकिन मैं नहीं था ऐसे होता था वो आपरेशन कि अपरेशन कि अपरेशन कि अपरेशन कि अपरेशन कि अपरेशन कि अपरेशन कि आ कि अरे चुट है कि अपया इपिज अपय़ अच्पय कि अपया इस्टान कि इस्टान कि रहूए कि अपया झाल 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 कई बार मिशन से काफी लोग जिन्दा वापस नहीं आपाते थे जेलर लिख देता था कि वो लोग फरार हो गए फिर किसी की लाज ढूनके उन्हें हमलों का नाम देता था ऐसा ही खेल जेल के अंदर बहुत दिनों तक चलता रहा कोई नहीं पूछता था वैसे भी मुझरिमों की बाहर समाज में जरूरत भी क्या है इसलिए कोई ध्यान भी नहीं देता था ऐसे ही मेरे कितने साल इसी तरीके से बीटकर ट्रेनिंग लेते लेते आदत सी हो गई इतने दिनों तक इस काम के लिए अंदर रखे थे भाईया को बोल रहा था इंटेलिजेंस रिपोर्ट इन सब की तुद देखो भाबी, I'm so sorry they are devils, dirty devils, including your dad आदेखो आदेखो I think आपको इस बात को मामुली नहीं समझना चाहिए सर इस ग्राफ्ट को एक वार्निंग समझी है एडविन मोजिस की तरफ से एडविन मोजिस? मेभी, उसके किये हुए हर एक क्राइम स्पॉट पर ऐसे ही निशान पाए जाते हैं सर आखिर कौन है ये? इंफ्लेंस लगा है, इसलिए उससे छोड़ना पड़ा वो बात तो ठीक है अगर उसने ये बाते बाहर बता दी तो डिपार्टमेंट की इमेज का क्या होगा? वो बाहर नहीं बताएगा सर फिर वंदना को कैसे पता चला? वो तो, I don't know सर वैसे उसने आपकी बेटी को बचाया भी है इसलिए शायद आपकी बेटी उसे भूल नहीं पाई हो विथ और पर्मिशन सर I'll talk to him मैं आपको जुबान देता हूँ कि वो कोई भी इंफरमिशन लीक नहीं करेगा बैठो ने ने मैं खड़ाई ठीक हो हमारी बात मानने के लिए तुम जेल में थोड़ी न बंदो, बैठ जा मुंबई से यहां आके मुझे तीन साल हो गए इसके पहले मैं दिल्ली में था वहाँ एंकाउंटर में कुछ टूरिस्ट क्रिमिनल्स को मारने की वज़ा से मैं निताओं की नजर में आ गया था तो भस, दे ट्रांसफर्ड में ड्रग माफिया को फिनिश करने के लिए मुझे यहां पोस्ट किया गया है तीन साल में मुझे पूरे शहर को क्लीन करना है ड्रग ट्राफिकिंग में आज तक मैंने किसी को अरेस्ट नहीं किया और जेल में भी नहीं बेजा एंकाउंटर में सब को मार डाला इसी को लेकर हर डिपार्टमेंट में मेरे खिलाफ बहुत सारी कंप्लेंस चल रही है बड़ा जस्ट डूंट केर ड्रग माफिया स्ट्रॉंगली वापस आ गए और इन्हें जो कंट्रोल करता है वो है एक एडविन मोजस उसको आज तक किसी ने नहीं दिखा और उसके लिए काम करने वाले गुंडे, क्रिमिनल्स जस्ट नॉर्मल पीपल उन्हें ट्रैप करके अपना काम निकालता है जब वो पकड़े जाते हैं तब उन्हें पता चलता है कि वो ड्रग्स का दंदा कर रहे थे तुम सोच रहे होगे कि ये सब मैं सचिदानन्द को क्यों बता रहा हूँ हाँ कुछ दिन पहले एडविन मोजिस को खत्म करने के लिए मुझे सचिदानन्द के हेल्प की जरूरत है कुछ दिन पहले एडविन मोजिस का एक कंटेनर में सो गया उसमें ड्रग्स भरा हुआ है ये काम किस ने किया ये जानने के लिए उसने क्रिमिनल्स बुलाए है सारे के सारे ट्रेन क्रिमिनल्स है इसी लिए हमें तुम्हारी हेल्प चाहिए चौबिस साल तुमने जेल में बिताये हैं सचिदान्द इस सिटी में जितने भी क्रिमिनल्स हैं उन्हें अच्छी तरह जानते होगे तुम्हारे कनेक्शन्स को यूज करके शहर में कौन उसके लिए काम करता है ये जानना आसान होगा जेल में रहते हुए भी तुमने डिपार्टमेंट की बहुत मदद की है इसलिए तुमसे पूछ रहा हूँ सर आपने जैसे पहले कहा अभी मैं जेल में तो नहीं हूँ न तो पोलिस की बात क्यों मानू भला अभी तक मैंने अपनी सारी जिंदगी जेल में बिताई है और उस जिंदगी के बारे मैं अभी याद भी नहीं करना चाहता आगे की जिंदगी अपने परिवार के साथ बिताना चाहता हूँ सर महरवानी करके मुझे दुबारा इस काम के लिम्मत बुलाईए और ये काम मेरा तो है ही नहीं ओके ओके मैंने तो बस रिक्वेस्ट किया था इस बात को यहीं भूल जाओ सची दनन सर सचिदानंद सर जस मामले को याद नहीं करना चाते हो उसे अपनी जुबान पर कभी मत लाना जेल में तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ ये बाहर किसी को मत बताना क्योंकि अगर बताओगे तो पुलिस तुम्हें जेल में फिर से डाल देगी और फिर तुम बाहर की दुनिया कभी नहीं देख पाओगे जानता हो सर और ध्यान रखोंगा तुम्हारे से जानता है विए विदानता आपिस्टाइस एंटी नर्कोटिक्स और रुक्स प्रिवेंटिव स्पेशल ओफिसर जानता है लिए बाहरे सचिदानन्त को बुलाई था यापका छोटा भाई या ना मनु तुम्हारा भाई रेख विए हैं झाला हुआ विए याई याई यूद्वाण दो, अट्रवी रॉए तेरे इन जूतों पे पेंट कैसे लगा पता नहीं लग गया होगा आप भी कहां कहां ध्यान देते उस पर मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं वो पुलिस वाला दे रहा था मैंने देख लिया देख लिया आप अरे नहीं मैंसे देखने नहीं आई हो आप अकेले थे ना तो सोचा थोड़ा बात करेंगे इसमें क्या है मेरे लिए जैसे ओपरेशन किया गया था और कहां कहां पुलिस आपको ले गई थी कौन पुलीस मुझे अभी कुछ याद नहीं है पिताची मुझे ढूंड रहा हूं के चलना चाहिए भाया भाया यह एक मिनट मैं कबसे आपको ढूंड रही हूं मैंने आपके बारे में प्रोफेसर से बात की कैदियों के साथ जो मिस्यूज होता है उसकी खिलाफ हम केस फाइल करेंगे अरे सब लोग एक ही रटकियों कर दो मिनट रुख जाए हम लोग बैट कर बाते करते हैं मुझे भी टॉयलेट जाना है आने के बात करो कोई बात नहीं मैं यह वेट करोगी वेट मत करो मुझे थोड़ा टाइम लगता है कितना टाइम लगेगा मैं वेट करोंगी सुनो मैं बाहर जा रही हूं तुम भी चलोगी नहीं मुझे बड़े भाहिया से थोड़ी डीटेल्स कलेक्ट करने हैं आप जाए बाइ बाइ अरे भाईया यहां पर पैदल कहां जा रहे हैं हलो मैं बस पास में जा रहा था आप यहीं रुकिये मैं कार पार करके आती हूं हाँ हाँ मैं यहीं वेड़ करता हूं ओके और स्ब्सक्रा की ठ Puttingह का不 Two तोरी आ अिझे पल आ वो ter रहे हैं कुग रपता हुग की आपेशव करता है हाँ मैं करता हुग । क्या बकवास सीड़ी बनाया है हर जगे पे होल होल ही ही है दिल करता इसे तोड़ ही दो हरी सर यहां पर है यह तो तपस्या कर रहे है सॉरी जल्ती हो गई तपस्या भंग हो जाएगी हाँ तू अब भी सची भाय का यहीं इंतजार कर रही है वो तो बाहर रोड पर घूम रहे थे मैं बोली कार पार करके आती हूँ साब तो उपर तपस्या कर रहे है कौन सची सर हाँ उपर वो भयंकर तपस्या में लीन है मैडम आप देख लो चलो इस घर में क्या चल रहा है पता ही नहीं चल रहा मैडम जब मैं आया था तब सर तो यहीं पर बैठे थे तो फिर कहां है मैं क्या जानू कहां चले गए उनको तो यहीं पर छोड़के गया था इधर देखो बड़े साब वहां नीचे बॉक्सिंग कर रहे हैं चलो आजाओ क्या चल क्या रहा है आओ देखो मैंने अभी उन्हें बॉक्सिंग करते देखा अचले कहां चले गए रुको मैं देखता हूं यहां तो नहीं गए यह सब क्या बाती कर रहे हैं देखो बड़े भाईया अभी भी टॉलेट में अरे कोई और गया होगा है सच्ची सर टेरस पे थे मैंने खुद देखा अरे क्यों दिमाग लगा रहा है पूछ लेते हैं न सच्ची सर सच्ची सर आप सच में अंदर नहीं है न सब लोग एक साथ गड़े हो कर यहां क्या कर एक जगा रहकर सब जगे दिखाई दे रहे हैं चलो देखते हैं भाईया क्या कर रहे हैं दर्वाजा खुलिए ना क्या बात है सब लोग यहां तो कितने देर से बातरूम में था थोड़ी देर तो हुआ तो फिर यह बता वंदना क्यूं कह रही थी कि तूने उससे रोड़ पर बात किया हां सचा है मैंने बात किया आप फिर टेरिस पर तबस्या करने वाला हां मही था और जो बॉक्सिंग कर रहा था हां वो भी वो भी मही था हां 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 अब बहुत आए जो चल रहा था नीचे अब मैं अकेले रहने के लिए घर को जेल तो नहीं बना सकता न आप ऐसा क्यों बोल रहें भाइ कि इतनी महनत करके तो हमने आपको जेल से बाहर निकल वाया है ऐसा सब क्यूं सोच रहे हो हम सब आपके लिए बहुत परिशान हैं भाया मैं मैं खुद बहुत परेशान हूँ, अब मैं ठीक नहीं हो सकता, मुझे ऐसे ही जीना होगा। किसी का कहा मानना ही मेरी आदत हो गई है, मेरी अपनी कोई मर्जी नहीं, चाहता हूँ कि मुझे कोई कुछ कहे। 24 साल पहले जैसे गया था, अब मेरी लिए दुनिया बिल्कुल वैसी नहीं रही, सब कुछ बदला बदला नजर आता है, कैसे किसी से बात करना है, कैसे बरताव करना है, कुछ समझी नहीं आता। इस बात को लेकर क्या किसी ने आपसे कुछ कहा। सुनो, जेल में जो कुछ भी हुआ है, वो बाहर किसी को नहीं बताना है, ये बात मुझे वेदानता ने कही है, लेकिन यहाँ पर तो सब वही जानना चाहते हैं। मैं आपकी बात समझ यह है, आप एक काम करिए, आप भी ये सिटी छोड़ दीजिए, और हमारे साथ चलके बैंगलोर सिटी में रही है, पिता जी और भाई से मैं बात कर लूँगा, वैसे भी मैं और रजनी कल बैंगलोर वापस जाने ही वाले हैं, वहाँ पहुचते ही घर बैंगलोर पहुचते ही मैं घर का इंदिजाम कर दूँगा, और दो दिन के अंदर अंदर सब कुछ सेट करके मैं आपको लेने आऊँगा, ठीके ना पापा, येस, तुम जहां भी रो हमेशा खुश्रो हो बेटा, मेरे लिए इतना ही काफी है, अच्छा, मैंने ये फोन ख बाई पिता जी, बाई ठीके जाना, वादन दी, बाई, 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 भाया, बाई, बाई, अबी, बाई, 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 सर, आप जैसे मालिक को पाना तो बहुत मुश्किल है, आपको देखकर लोगों को सीखना चाहिए आप जैसे अगर सब लोग हो जाए तो दुनिया कितनी सुन्दर हो जाएगी देखो तुमारा फोन बज रहा है है फोन हाँ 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 हेलो हाँ क्या बात है सर यह आपका फोन है हाँ मेरा फोन हाँ हाँ मनु ने किया है हलो भाईया हाँ आप फोन उठाने में इतना टाइम लगाओगे तो बहुत देर हो जाएगी फोन मेरे लिए बज़रा पता ही नहीं चला बैंगलोर पहुंच गया नहीं भाईया सिटी के बॉर्डर पर ही हूँ आदे घंटे में पहुंच जाऊंगा पेट्रोल पंपे हूँ ज़र होल्ड करना हाँ फोल टैंक हाँ भाईया मनु पेट्रोल भरा रहे हैं जली जोतार मनु ये लोग हमारा वीडियो बना रहे है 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 अलो अधे हैला यू डूइंग तो उन टेका वीडियो मनु क्या हुआ क्या बात है कुछ नहीं भाईया मैं बात में फोन करता हूँ सब्सक्राइब लोग्या दो प्रॉप इच्छ रिकॉर्ड रिकॉर्ड मनु क्या हुआ भाया विष्णु अभी मनु का फोन आया था पेट्रोल पंप उसे कोई परिशान कर रहा था थोड़ी सी बात करके फिर काट दिया फिर जब मैंने फोन किया तो उसका फोन आ रहा है लगी नहीं रहा है आप इतना टेंशन क्यों ले रहे हो फोन में तो यह सब होता हो इं छाट कभी चार्जाश्क हो जाता है छेट पोन आफ जाता अलो यहां यह यह बात नहीं है यह यह रहा है मनू क्या हुआ क्या विदीम ने करना कट्था में में बदन भय क Ciao बज रहाज नहीं लगए अ पर किसी ने सुच्छ आफ कर दिया यहीं मुझे लग रहा है वहां कोई प्रॉब्लम हो गई है हमें खुछ जा कर देखना चाहिए कहां जा कर ढूंडेंगे भाईया वह पेट्रोल वर्म शहर से आधे गंटे की दूरी पर है बस हमें तुरन जाना चाहिए चले तुमें काम कर पापा को फोन कर के बता दो हां पापा पापा मन्नू और रजनी कार से बैंगलोर के लिए निकले थे लगता है रास्ते में उनके साथ कुछ हुआ है कि अब कि कि डरनी के कोई बात नहीं है कि आए होश आने के बाद ही पता चलेगा कि रजनी के साथ क्या हुआ था और कौन लोग मन्नू को अगवा करके अपने साथ ले गया है ओ ये इन्हेलिंग डिवाइस मनू यूज करता है या रजनी मनू यूज करता है उसको विजन की बीमारी है जब वो मेडिसन डाल के इन्हेल करता है तभी वो सांस ले पाता है विच मेडिसन इस यूजिंग इनिट एट्स अस्तलिन राटो कैप्स ओ स्पॉट से मिला है अटाइक के टाइम शाद गिर गया होगा करता है अलो कौन है परिकर कौन सचिदानन बोल रहा हूं सच्ची भाई अरे गनी सच्ची भाई सच्ची भाई क्या हो आधी रात को फोन किया तुम लोग कहा हो अभी तुम सब की जरूरत है यूम दे चाट चाट अलगर्ट चेकर गिब में अधा यह किस ने किया कोई आडिया नहीं लग रहा है मेरे को लगता है मनु के किसी दुश्मन ने किया होगा अगर कोई उसका दुश्मन होता तो रजनी का यह हाल करके मनु को इस तरीके से उठा कर नहीं ले जाता ऐसी बात नहीं है मनु की जिन्दगी उसके लिए कीमती इसे उठा कर ले गया वरना उसे खत्म कर दिया होता ये दोने चीज़े मुझे विश्णू से मिली है इस इनहिलर के बना मनुँ एक दिन भी नहीं रह सकता तो जिसने भी उसे उठाया है उसे ये चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी इस शहर में रात में कितनी मेडिकल शॉप्स खुली रहती है पता चल सकता है क्या मैं अभी तुरंट पता करता हूँ मेडिकल शॉप्स से इस इनहिलर के साथ इस दवाई को किसने खरीदा पता करो ये तो हो जाएगा सची भाई लाओ मुझे दो परिकर इसे मैं अपने गुरूप में शेयर करता हूँ तू भी अपने गुरूप में फैला दे सब को काम पे लगा दे हलो क्या बे इतनी रात को सुनो मुत्तु भाई गनी ने गुरूप में एक फोटो डाली है हाँ इसे तुम भी अपने गुरूप में शेर कर दो हाँ रात में जितने मेडिकल शॉप खुलते हैं उन सब पे अपने लोगों को नज़र रखने को बोलो हाँ फोटो में जो इनहिलर है और जो दवाई है उसको अगर कोई एक साथ खरीदता है तो उसके बारे में पता करो क्या पर मामला क्या है वो मैं मिलके बताऊंगा ओके सची भाई टेंशन मतलो यह सब हम पर छोड़ दो शेहर में हमारे बहुत सारे लड़के पूरी राद भर वो सारे मिड़कल शॉप पर अपनी नजार रखेंगे अरे बोले सर रहा बेर एक रीव आले शर एक एस्टेलीन रोटे कप्स कितना तीन सो पादिए मुद्टू का फोन है मुद्टू भाई बोलो हलो सुनो एक ही मेडिकल शॉप से दोनों चीजें एक ही आदमी खरीदा पर मेरे आदमी के वहाँ पहुचने से पहले वो घूचु निकल गया सिसी टीवी केमरे से आदमी मिला है अभी तेरे को बेजा है इंदीरा नगर कोलनी में तेरा नमबर खोली में रहता है नाम है प्रिंस इसके फोन के वीडियो चेक करों प्रेश्ट। यह दवाई किसके लिए खरीदी थी यह मैं अपने लिए ले रहा थू और घस्वर है सच बता किदर है मनु कौन मनु मैं किसी मनु को नहीं जानता सची भाई जरा यह देखो जर्ण पनु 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 रचुनी कर ठसू हुआए एक सुषा एक फसू रेजली एक कर दो कर दो बहुते हैं यह झाल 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 सची भाई बस खरो सची भाई अगर यह मर गया तो मनु का पता कौन बताएगा भाई अब नल्ले अब भी नहीं बताय तो कहीं का ने रहेगा बांके गाया और मार खाएगा झाल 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 तो बदल जाएगे सब कुछ इतना अच्छा था एक अच्छा पती दो प्यारे बच्चे लेकिन तंबाको ने सब कुछ पदल दिया अब इस फैलते हुए कैंसर को मेरे चहरे से काटना पड़ेगा कुछ भी पहले जैसा नहीं होगा मैं कभी-कभी सोचता हूं कि ये सिगरेट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा क्या ये मेरे स्ट्रोक का कारण बन जाएगा जो मुझे अपने परिवार पर बोज भना देगा क्या ये मेरे फेपडों के कैंसर का कारण बन जाएगा क्या ये मुझे मुझे मूग के कैंसर या रिदे रोग या एंफसीमा की तरी दाएगा अगली बार जब आप सिगरेट या बीड़ी पीने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा तम बाकू आज ही छोड़ें सहायता के लिए 18-0-1-1-2-3-5-6 पर कॉल करें या मिस्ट कॉल दे 0-1-1-2-2-9-1-7-1 पर मनु कहा है? मुझे काम मिला था, मैंने बस अपना काम किया, इससे ज़्यादा मुझे नहीं पता तो जोड़ बोला डुकर, मनु कहा पर है, पता? परिकर को, ये ऐसे नहीं बोलेगा, ये कैसे बोलेगा मैं जानता हूँ गनी हाँ खान को फोल लगाओ हाँ खान हाँ बोल गनी हाँ डिसूजा की बेटी लटी शा तो मेरे साथ ही है लटी शा नहीं, लिटीशा ओ लेटीशा है भाई लिटीशा है तुमारे ड़ेडी लाइन पर हैं हाइ बोल दो बेटी तुम्हें और आइस-क्रिम की चाहिए what day इसकी लड़की बी इसके जैसी चलाख है इसने तो कभी से आइस-क्रिम खिलाई ही नहीं एक और आइस-क्रिम देना तो अब बता इतनी सारी आइस क्रीम का पैसा कौन देगा जल्दी बता बहुत देर हो गया इसके साथ काँ पैकना इसे और पांच चाहे बना कि रखो इसकी तो प्लीज सर मेरे बेटी को कुछ बत करिए मैं बताता हूँ शक्टी साब के कहने पे हमने आपके भाई को मारा बाद में आपके भाई को शक्टी साब को सौब दिया अब उन्होंने क्या किया होगा मुझे नहीं पता यह है शेट्टी यह है इसकी फैमिली और यह इसकी बीटी आरिया शेट्टी गुद मार्निंग सर एक पुलिस वाल आपका इंतजार कर रहा है यह शेट्टी अपने आप में सरकार है सरकार हो या पुलिस हो इसका नाम सुनते ही गुंडे भी पीछे अट जाते शेट्टी से कोई भी नहीं टक रहा था यहस मिस्टर आफिसर आज कल ड्रक्स वालों को छोड़कर मेरा पीछा कर रहे हो इसका कारण भी तो आप ही है क्यों जूट बोलनो पुलिस डिपार्टमेंट से अगर आपको कोई टेप देता है तो हर पुलिस वाले को आपने नौकर समझ लिया है किस चीज की गर्मी आपको पता है मुझे मेरे आदमी तुम्हारे बीच में भी है वेदान्ता इसलिए ये गर्मी मुझे मत दिखाना मिश्टर वेदान्ता पुरी पुलिस डिपार्टमेंट भी कोशिश करे तो भी वो लड़का नहीं मिलने वाला है हमें एडविन मोजस की मदद लेनी पड़ेगी भाई कोई उसका दुश्मन होता उसे उठा कर नहीं ले जाता खत्म कर दिया होता अब अपने डी जी पी को बोल दो कि उसे भूली जाए मुझे इसके लिए किसी की मदद नहीं चाहिए मैं अपने भाई को बचा सकता हूँ जिसे हम बहुत प्यार करते हैं उसे उठा ले तो आर्या शेटी यह काम काने यह हाँ, कर्रेक्ट हाँ, कर्रेक्ट इस पॉण चेह प्याओ है इस पॉपर के वित बचार का इतना महंगा काई के लिए था जुए इस इस परके रखाल के उड़ जाएगा अजग के इस यह इस आपर अइफ में पूतले के माफिक खड़े है डादी कैसे कैसे बोडी गार्ड दिये हैं आपने इडियेट्स मॉल में वाचेस चुरा के मेरा नाम खराब कर दिया यह किसका फोन है यह फोन तो मेरा नहीं है हलो मैं साब डिसुजा बोल रहा हूं मैं फोन कर रहा हूं शेट्टी साब फोन नहीं उठा रहे अगर आप उनके पास है तो उनसे बात करा दो ना प्लीज डादी डिसुजा हीर हलो सर प्रॉलम ज्यादा बढ़िए इसलिए आपको फोन करना पड़ा आर्या मैडम को मुझे लगता है किसे सेफ जगे पर चुपाना पड़ेगा पता चला कि वो लोग फिल्डिंग कर रहा है डिसुजा तू अभी मेरे पास आजा और अपने लोगों को लाना ओके सर क्या हुआ रड़ी कुछ नहीं बेटी तुम्हें कहीं जाना है तैयार हो जाओ हुआ हुआ हेलो सर हेलो मेडम तुम्हें डोंट वरी मैंने आपके बैग में फोन डाला था डिसुजा के कहने पर आप लाओ डिसुजा कार को तुही ड्राइब करेगा ओके सर मुझे और किसी पर भारूसा नहीं है जीप में तुमारे साथ एकी आपी होना चाहिए सिधा एरपोर्ट जाओ मैंने सब कुछ एरेंज कर दिया है एरपोर्ट पहुंच दहीं फोन करना जाओ ए चालो डाड़ी ओके बेटा यह लोग सब सम्हाल लेंगे यूल भी सेफ डरने की कोई बात नहीं है है एपी जर्नी थांक्यू डाड़ी भाई सी यू आरिया शेटि का फोन अरे डिसुजा गाड़ी वापस घर पेलो मेरा फोन नहीं दिख रहा है फोन तो निकालिया मेम साब वो लोग ट्रै कर सकते हैं ना ओ अरे शेटि तुझे कब का बोला थे कि फोन आफ कर आफ कर आफ कर अब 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 मुत्तु भाई इसे भी बांद के रखो मैं जब तक नहीं बोलूंगा छोड़ना नहीं तो शेटि का बिटी कहा बाहर परिकर और गणी उसके साथ बहें शाबाश अब शेटि हमारे रस्ते पे आ जाएगा तुमने जैसे काम मैंने कर दिया ना अब मेरे बेटी को छोड़ दो अपने जैसा समझ के रखे लाए क्या कब की घर पॉंच गई है ममी मेरा भुञापशा है कई मन नहीं नहीं तक है मेरा सिंगापूर जाने का को किमान नहीं मेरा मेरा फ्रेंइड के आद में च्रें ट्रें बस में ओटो मी गूमने Andika Girl कर रहा है ये फ्रेंड बोले तो है बोउफ्रेंड न बॉडश की जरूरूत नहीं है मुझा लड़को अब एकदम दिल्चस भी नहीं है अगर गर्ल्स रहेंगी तो चल जाएगी अरे गाड़ी में बैठो बिग बृतर आ रहा हुआ हलो मिम साप हां मैं उखान येस डिसुजा की जगा पर शेटी साब ने मुझे रखा है ओ थैंक यू बैठिये होगे हलो शेटी साब हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है हुआ है है अब अब इसकी तो ज़रा सम्माल के हुआ है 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 अर्य कोई अमरे पीछह कर रहा है मैंडमा आप ढरिये मर्ट वो रेसिंग करना चाहते हैं करें कि अ कर दो कर दो झाल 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 येस येस ब्रू येस बिक्ब्रू मुझे अभी डैड्य से बात करनी है इस अभी डैड़ी से बात करनी है अल्ला अब जल्दी कुछ करना तेरी तो अब दो मेले टूप मैं कुछ करने के कोशिश कर रहा हूं हां लगा शटी साब शटी साब में साब बात करना चाहती है हेलो डाड़ी इनका बिग ब्रो थो ना सुपर्ब है एक पजेरों में इतने सारे लोग मुझे किटनाप करने आये थे बट ही फेस दिप ओल अलोन डाड़ी अब मैं सिंगापूर नहीं जाओंगी मैंने इन लोगों से बात कर ली है मेरे पसंद की जगह जाने के लिए ये सब लोग तयार हो गये हैं प्लीज डाड़ी प्लीज आपके बेटा ये लोग सब सब लेंगे युल बी सेफ दरने की कोई बात नहीं है एपी जाए थेंक यू डाड़ी लव यू लव यू टू क्या बात है अब मैं सिंगपन नहीं जाओंगी जहां मेरा दिल करे बहां लेके चलो डाड़ी ने बोला है ऐसा बोले क्या हाथ है ऐसी बात है थो ठीक है चलिए बैठिये सुनू ना थांक यू थांक यू सो मच एक्सक्यूस में साथ येस ब्लड़ी चीट शट्टी साब मुव बन रख अपना मेरी बीटी को इनके हाथों में सौब देने के बाद तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मुझे दिखाने की इन लोग ने मेरे बेटी को किण्याप कर लिया था अब आप ही बताओ मैं क्या करता ये भी उनके साथ है आखिर कौन है ये साब मैं सब का बंदा हूँ इसलिए मीडियेटर बनाकर आपके पास भेजा आया मुझे अपनी बीटी को कैसे बचाना है ये मैं अच्छी तरसे जानता हूँ मुझे मत सिखाओ नई साब नेवर डोंट अंडरिस्टीमेट हिम हां और ये उसने ये भेजा है साब को दिखाने के लिए है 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 हाई डाड़ी मैं इन लोगों के साथ बहुत खुश हूँ आपने जो इनका विगभरो भीजा है ना ही इस हाईली स्किल्डन ट्रेंड जो लोग मुझे किड्नाप करने के लिए आय थे ना उनको इनोंने अकेले ही मार गिराया नहीं पाया थांक यू डाड़ी आपकी वज़से मैं अपनी फेवरेट जगह घूम रही हूं थांक यू सो मच कितना अच्छा है ना इस ब्यूटिफुल च्छाने लगा दिल पे ऐसा कोई मैं रहने लगी उन खोई खोई दिल नील कहा क्या कुछ तो सुन दो दिल में मेरे क्या कुछ तो बुझो ना जुक है दिल मेरा ना है कोई गम चाहू मिल जाए अब कोई कर दे करम दिल को दिल से मला ही है देखा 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 कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो सत्रंगी सपनों में खोई रहा दिल बाते हैं तेरी पर मैं हूँ शाम्य इन नैनों के इशारे कुछ तो समझो ये जोका उठा है कैसा हौले हौले खुश भुहावाओं में बह चली है आओ आओ जी जुमते इसमें खो जाओ आ हो रही हूँ मैं क्यों खुद ला पता देखो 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 कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो बादल में तारों का जूला बनाओं तुम उसमें आके जूलना मेरी सासे सांसम तेरी योग रही है प्रेम की माला मेरी पहनना जागे हैं सपने आखों में मेरी सुखी नदी मैं जैसे जहर ना गिरे दिल मेरा जोरों से कह रहा तुभी सुन देखो देखो कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो कैसा जादू चला है तेरा मुझ पर कुछ तो समझो कैसा जादू इस नादू चला होँ कोफ वैंनला जातू तो ब्रफबक dess आदू झाल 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 डाड़ी वे बेटी को देख सेफ है और इसकी हालत है है चलिए शिट्टी साब आपको लेने के लिए आये हैं झाल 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 वे याल झाल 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 वाल हो है अलो परिकर से पहुंच गया ना अल सेफ सची भाई मनु को लिगर के हॉस्पिटल गए वेलकम पोड़के बाई बाई हुम्म करें ज्यक्तल को राज है यहीं वह इनके रहां वेलके साफ क्मालश के Bene यहीं प्योक्तल कि बाई भुड़के सबत्व कुछ मुशुपे हर भुड़के फिर सिट आंटीमंप्र क्याओ अजय है अधैंत आंगल प़ंफ भुड़के इरया हम क्मालश हुआ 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 है हमें थोड़ी देर इन्हें आके लिए छोड़ देना चाहिए शेट्टी की बेटी यहां क्या करने आ रही है कि यार ये भुके लेकर के यहां क्या करने आई पता नहीं इसको कुई काम है यहां क्या काम है बोल रही थी रजनी से रपने मिल ना चाहती है क Bom, इस रभा़ा थी को है सच्य भाई को इसका नाव व्याद तो है नाम और नाम किया यादिला आरे आरै पुझठी उनके हो रहिना चाहती है अरे तू इन वो मेरे साथ नहीं सच्ची भाई के साथ हुआ है यह आरिया शट्टी है सच्ची भाई की फ्रेंड है और अर्य शट्टी रजनी से एक बार मिलना चाहती है जो मिलो आरिया शट्टी आरिया शेट्टी आरा उन्हा हलो हाई मैं आरिया शेट्टी हूँ डाडी की तरफ से माफी मांगने आई हूँ माफी मांगने आई है या तू या तेरे बापने ये देखने के लिए बेजा है कि हम लोग जिन्दा है या मर कहे मेरे इस भाई की वज़े से तू जिन्दा खड़ी है वरना यही इसके बगल में दुख पड़ी होती तेरे बाप के कहने पर उन गुंदों ने हम दोनों की यह हालत कर दिये तेरी भी यही हालत होनी चाहिए इम्मत कैसे हुई तेरी जितना रोना है रो यह जो तेरे आस्तो है यह तरे बाप के पुरे कर्मों की सजा है तुम लोगों कैसे नहीं छोड़ूँगा मेरे हाथ उमरोगे इनाफ यह खॉस्पिटल है बहेर वियोसर्फ आप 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 सर शेटी की बेटी को आगवा करने वाला आदमी माय हूँ आप मुझे पकड़ लीजे अब मुझे किसे पकड़ना है यह तू मुझे सिखाएगा चला हाथ या से विधार्ता इने का स्टड़ी में लेने के लिए शेटी ने तुमसे कोई शिकायत किया क्या नो सर् फिर इतनी गर्मिक इसलिए है सर वो आप भी जानते हैं इन सब के पीछे ड्रग माफिया का हाथ है इन तीनों लोगों का एडविन मोजेस के साथ कनेक्शन है बस इतना ही नहीं सर आपके सनी लॉक अब्रादर मनु भी इनके धंदे में इन्वाल्वड है इसी वज़ा से शेटी ने मनु का अगवा किया उसके ज़र ये वो एडविन मोजेस तक पहुँचना चाहता है एडविन मोजेस को पकड़ने का काम हमारा है शेटी का तो नहीं है न इन लोगों के खिलाफ किसे ने कंप्लिन नहीं की इसलिए जबानत दे रहा हूँ अब लोग चलिए आईए लोग जा शेटी और उसकी बेटी को अगर कुछ हुआ भी न तो कभी बाहर की दुनिया नहीं देख पाएगा डूंट माइंड इट पता है बाहर की दुनिया से ज़्यादा मैं अंदर की दुनिया जी कराया हूँ इसलिए डराने की कोशिश मत करना इससे स्कूल के बच्चे डरते होंगे सर डूंट माइंड इट मुझे सिर्फ रजनी से मिलना है वो तुमसे नहीं मिलेगी मनु तुम जाओ उससे मिले बगार मैं नहीं जाओगा मनु अभी तक जो हुआ सो हुआ मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वज़े से उससे आपकोई प्रावलो है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है दिप हुआ है एग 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 बंद करो पुलिस को फोन लगाओ यहाँ तो कोई फोन नहीं उठाराँ डैडी नहीं मेरे मोबाइल से वेदानता को फोन लगाओ यह पोन स्विच्छ आफ है हेलो हेलो आर्या बोल रही हो अब हमला हुआ है किसी ने डैडी को शूट कर दिया है हमने अपने आपको एक अमने में बंद कर लिया है प्लीज सची प्लीज कम फास्ट पहले रोना बंद करो और चुप चाप किसी सेव जगे पर चली जाओ और उसके बाद पावर आप कर देना परिकर शेटी के घर पे किसी ने हमला कर दिया है मुझे लगता है मनु भी हमला करने वारों के साथ ही है हमें चल के उसे रोकना होगा अरे सुनो जल्दी करो मनु ने शेटी के घर पे जाकर हमला कर दिया है यह शेटी आपन का पीछा नहीं छोड़ने वाला है यह बैठी डड़ी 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 अम अ दूछ अिए पना! प्रिवार कुल आप्रियक्ट करें भुर है दिकार कि प्रशक्ट। कि अपस्तों करें और पल्लुप और व्रrit व्र्र वैया आजए सची लाय जयाओ? लाय जला दो हुँ पुलिस की आने के पहले तू आ गया, सबोत मिटा के हिरो बनने का बहुत फितुर चड़ा है तुझे, यह आप क्या कह रहे है, यू शराब इडियट, मैं तो कान के नीचे दूँगा, किसलिए कान के नीचे दोगे, पुलिस का काम होता है, हमारी सेफटी का, पर पुलिस ने यह फोन ही ने उठाया, डाड़ी ने बोला उनके मुबल में विदानता का नंबर है उनसे फोन लगाओ, आपका फोन स्विश्ट ओफ था, सॉरी आर्या, आज मेरे फोन की बैटरी ओटरी ओफ होगे थी, अच्छा सुनिया आप लोग, स्टेशन में जितने लोग भी अच्छी, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच, तुम लोगों के साथ कौन को राय था, हम अकेले थे सर, कोई भी एक दूसरे को नहीं जानता, जितने लोगों को बुलाया गया, सब लोग अलग-अलग स्टेट से आए हैं, जोट मत बोल, परिकर, छोड़ दो से, इसे कुछ मत करना, तो इसे पुलिस को दे देते, नहीं, क्योंकि फिर ऐसा लगेगा कि मनु भी इन लोगों के साथ मिला हुआ है, पुलिस वाले तंग क अजलिस वाले टोप तो अजलिस वाले दोड़ेगे पुलिस भी एतार, बोड़ ए अजरे, ख भी बोगों के एताफ हैं, तो इसे वाले टो बोगों के पुलिस को दोड़ एसे वाले से और खनुछ, आग। वो मनु के उपर शक कर रहा था, रात को ही यहाँ आधम का मनु को देखने के लिए, देख लिया कि मनु अंदर सोया हुआ था, उसे भरोसा तो नहीं हो रहा था, लेकिन देख के चला गया सपांशाए लो, हेलो सची, मुझे एक इंपॉर्टन बात करनी थी, हॉस्पिटल में आ सकते हो क्या अभी, मैं हॉस्पिटल में इंतजर करूंगी, हॉस्पिटल किस लिए आना है, फोन पर बतादो, मैं फोन पे नहीं बताऊंगी, सामने ही बताऊंगी, वोर व क्लॉक हॉस् यह तब एक आर्या शेट्टी सची भाई के साथ जो रिष्टानी भार हिए उसे कहते है स्टॉक अप सेंट्रम हाह प्यार की बिमारी अपन को पता कियो क्यों नहीं चला क्या मतलब यही प्यार यह इस टॉक अप सेंट्रम तब होता है जब होस्टेज को अपने किड़नेपर स बदल चुकी है ना ओके बसकर यार सची भाई इसे काट ना होगा मतलब गुरूप से काट ना होगा अरे काटना है या जोड़ना यह सची बाइफिसला करेंगे सची भाई जानते हैं एक लड़की का दिल तोड़ना बहुत बड़ा पाप होता है तू इनकी जिंदिकी क्यों और उजाड तो तू रहा है सही उमर में लड़की नहीं मिल इसका मतलब समझता है सची भाई अज जो आरिया शिट्टी आरी है ना प्यार की बात करने के लिए इस कुरसी पर बैठेगी और आखों में देखते हुए अपने दिल की बात आपको बताएगी तब आपको भी उसक सब नहीं होने वाला कि गुंचू कहीं करेक्ट है सची भाई एक तुम सही जा रहे है ओ मतलब कोई फाइदा नहीं है कि सची भाई वो अलड़की आ रही है सची भाई सुनो आरे शेटी यहीं आकर बैठेगी संभाल लेना सची भाई उसकी आखों में देखके बोला मुझसे नहीं होगा पताया नहीं हो एक बर कोशिश तो करके देखो तेरे की लगता कुछ नहीं होने वाला तुम भी टरते हो यह उन लोगा ने तो बला था यहां करबठोगी कौन में नहीं मैं वहां क्यों बैठ गया है हां मुझे ऐसे लड़कियों से बात करने की आदत नहीं है और वैसे भी मैंने तुम्हें आगवा किया था ताकि अपने छोटे भाई को बचा सको इसके बाद अगर तुम्हें कुछ हुआ तो इसका इलजाम मनू पर ही लगेगा सिर्फ इसलिए मै मैं तुम्हें बचाने हैं मैं भी तुमसे मनू के बारे में कुछ बात करने आई हूँ है विदानता भी हाथ सुबह मुझ से मिलने आया 내가 मनू के पूच रहा था उसे लगत हुआ हमला करने वालों में Vallahi का हाथ हो सकता है यह सच है लेकिन मैंने उसे कुछ नहीं बताया लेकि मैं जानती हूं सच्छी अपने भाई से बहुत प्यार करता है और इसलिए मैं यह फोन विदानता के हाथ में नहीं दे पाई आए है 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 आए है कि अधिया कि अधिया अधिया मैं तो वाश्रूम के अंदर था आप कब मैं पता ही नहीं चला सुबह सुबह मैं सब के सामने तुमसे पूछना नहीं चाह रहा था रात को तुम कहां गए थे तुम कमरे में तो नहीं थे मैंने खुद जाकर दिखा था पुलिस जब तुम्हें ढूंडते हुए आई उसके पहले तुम आ गए थे रात को कहां गये थे बताओ उससे पहले मुझे आपसे एक सवाल पूछना है आप उस शेटी की बेटी को बचाने में दिल्चस्पी को ले रहे हैं आखिर बात क्या है उसे नहीं तुम्हें बचाने के लिए वहां गया था क्या मुझे? आपके कहने का मतलब इन सबकी वज़ा मैं हूँ तुम्हारा ये फोन मुझे उसके घर पे मिला अग्या इन है अपके जर नहीं हलो.. हम इन आपके है? हालो सच्ची होस्पिटल में हमारी सुरक्षा के लिए लगे हुए फुलिस वाले दिख नहीं रहें डॉक्टर नर्स सबके सब गायब है लगता है कोई जान मुझ के ही सब कर रहा है रुको मैं अभी आता हूं क्या हो भाई हां है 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 सच्ची भाई है उठाओ कि बोले सच्ची भाई कहा हो तुम लोग होस्पिटल में कुछ प्राब्लम हो गई जल्दी पहुंच ना होगा मनु वह यहीं पर है मनु तो घर पर ही है तो वहां पोलिस संभाल लेगी हम लोग जाकर क्या करेंगे तुम बात को समझते क्यों नहीं हो तुम लोग मता हो मैं अकेले चला जाओंगा अरे सच्ची भाई आप पहुंचो हम भी पहुंच रहे हैं क्या होगे शर्टी की बेटी को बचाने के लिए मैं आपको जाने नहीं दूंगा तेखो अगर उसे कुछ भी हो गया तो पुलिस सारा आप यहल्जाम तुभारस पर ढाल देख्यों चलो हो जिन लोगों की वज़ा से हम दोनों हॉस्पिटल में पहुंद पहुंच गया नहीं बचाना चाहते हो पुलिस के बारे में तो मुझ से जाता नहीं जानते चलो जो कुछ भी हो मैं सब समाल लूगा पर मैं आपको जान तुम भूल रहे हो कि इसी ने चुड़वाया है लगता है मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई इन्हें जेल में इसर ने देना चाहिए था वही इनकी असली जगा है कि चुपकर भाया सॉरी विष्णू जब तक मैं वापस ना हूँ यह घर से बाहर ने निकलना चाहिए ओके गाईस लिसन केरफुली यू गाईस हब तो मेक इट रिली फास्ट मुझे कोई गलती ने चाहिए गाईस कहा हो तुम लोग जल्दी आओ हलो कहा हूँ हम पहुँच चुके है खुछ लोग ऐसी यू के सामने है जल्दी आओ अब और दो मिशन निकलो यहांसे जल्दी वो लोग हमें पकड़ ले उससे पहले निकल जाओ यहांसे क्विक पुलोग है उस तरफ जा रहे हैं झाल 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 हुआ है तरफ यह पुछ आप था आप में पश्वाइब आपको पूप्ट है क्या जाओ आपको प्रॉब्ल्म है क्या यह डॉटर आपका नाम क्या है पवन डॉक्टर पवन कुमार क्या डॉक्टर साब ड्यूटी के टाइम पर यहां सो रहे हो अपना नाम बदल लो स्लीपोलोजिस्ट हेलो सच जल्दी से यहां सकते हो गया हां इस डॉक्टर को कहीं जाने मत देना कोई भाना करें छोड़ना मत लिसन गाइज लिसन मैं तो अब टॉटी रूम में कोई नहीं है और इंटर कॉम डिसकनेक्टर है क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है डॉक्टर देखिये मेरी बात सुनिये मैं कल रात से काम कर रहा हूं इसलिए मेरी आख लगई आम सॉरी हम भी तो वही कह रहे हैं चुप-चप सोचाओ आई को आने दो बगवान के लिए रिपोर्ट मक करना वरना मेरी नौकली चली जाएगी प्लीज आ रिक्वेस्ट यू डॉक्टर वोस्थ दे प्रॉब्लम सर एक्चली मैं ड्यूटी पर सो गया था उस पक किसी ने शट्टी साब को आईसीउ में आकर मारने की कोशिश की थी और ये लोग मुझे पकड़ रहें सर तुम लोग कौन है पुलीस हो पकड़ने के लिए जेल से निकले हुए कैदी डॉक्टर आप जाएए ड्यूडी कीजिए थैंक्यू सर थैंक्यू सो मच और तुम तीनों चलो मेरे साथ तीनों परकाई के लिए हाँ चल शेटी पे जब-जब हमला होता है वहाँ तु और तेरे ये क्रिमिनल फ्रेंड्स कैसे पहुँच जाते हैं तुम लोगों को पहले कैसे पता चल जाते हैं सर इनको यहां मैंने बुलाया है ड्यूटी पर लगे इतने सारे पुलिस वाले कहां चले गए थे कौन-कौन था उस समय ड्यूटी पर कहां चले गए थे विएपी की ड्यूटी में आदनी कम पढ़ गए थे इसलिए वहां भीजना पड़ा हमें लगा यहां क्या हो सकता है इडियूट फूल्स यहां कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाती तो तो फिर क्या जवाब देते सॉरी सार अगर यह हरकत दोबारा की तो ड्यूटी से सस्पेंड कर दूँगा लगजभी तो ऑट अपॉटूंहस कर दोर्या मह'm भी पोभी तोमें को सिख्वी के शीज़ए हो किया जो यह तो होस्पिटल रूज्स के खिलाफ है सर। हलो वेदान्त आइपिस्य। क्राइम एंड नार्कोटिक सेल के स्पेशल ऑफिसर है। देखाँ देखाँ रूज्ट रूज्ट कम फर्स्ट। हम लग कॉंस्टिबल थैंक यू ओके गाड़ी साइड में रोकना, पुझे यहीं उतरना है। बया, बया, हाँ? चल माफी मांग इनसे भाईया, I'm really sorry, मेरे मों से पता नहीं क्या-क्या निकल गया है। मरने से पहले, माने रोते हुए हम दोनों को आपके बारे में बुला था। कि याद रखना बच्चों, जब भी भाईया जेल से चूटके आएंगे, तो उन्हें किसी भी तरह की कोई तकलीफ ना होने पाया। और इसलिए, इसने आपको बाहर निकलने के लिए अपनी इड़ी चूटी का जोर लगा दिया, लेकिन आज आपका दिल दुखाई दिया। उस दिन रात को मैं रजनी से मिलने उसके घर गया था। उसके घर वाले मुझे उससे मिलने नहीं देते, इसलिए किसी को भी ना बताया रात को मिलने जाता हूँ, लेकिन शेटी और उसकी बेटी को मारने में मेरा कोई हाथ नहीं है। हम जिस लड़की से प्यार करते हैं, उससे आधी रात को मिलने जाना ठीक नहीं। सब को बता कर तुम दिन में उससे मिलने जाओ। पपु दरवाजा खोलो। रजनी तुम्हारा मुह नहीं देखना चाहती तुम्हें बताया था ना। कौन है बेटी। मैं 16 साल की उमर में दुलोगों को मार कर जेल की सजा काट चुका हूं। दो बार उमर कैद हो चुकी है। इससे जदा जानना चाहेंगे। जाओ। आओ। मुझे हॉस्पिटल में एक आदमी ने धमकी दी थी कि आज के बाद मनु के साथ तुम्हारे लड़की दिखनी ने चाहिए। इसलिए मैं जल्दी से डिश्चार्ज करके ले आया। बाद में वो आदमी हमारे घर भी आया था। बोला अगर मनु यहां आया तो वो रजनी के साथ सारे घर को मार देगा। भाया। मेरा फोन उसके घर कैसे पहुचा मैं आप समझ गया। यह देखिए। उस दिन रजनी के फोन से पप्पू मेरा वीडियो बना रहा था। यह देखिए। तो गई थी क्या। आज पहली बार अच्छा काम किया। मनु से सब नाराज थे ना आज मैंने सब को अच्छी तरह समझा दिया। मनु का फोन शिट्टी के गर कैसे पहुचा अब मैं समझ गया। और रजनी और मनु तो खुश है ना क्या लग रहा है कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना वो लोग इदर बाहरी हैं सब बहुत खुश लग रहे हैं दोक्टर गाडी का चाभी निकालो और चुपचाप पिछे बढ़ जा। अबे चाभी निकाल। चुपचाप गड़ी में बैठ जा। ला। गेट कॉल। इचल बैट। वाल्तू का टाइम पास। सुवर कहीं करें। अब बस आप ही कुछ कर सकती हैं। थोड़ा कॉंसेंट्रेट कीजिए। दिदी प्लीज। गोविंद राज। चन्नेई का रहने वाल है। यह मेरे साथ जेल में ही था। अभी अभी चूटा है। अभी शहर में कहां पर है। इसका पता आपको लगाना होगा। ढून तो लेंगे न। इसको क्या इसके बापको भी ढून के निकालेगा। ढून परी। डॉक्टर अपने वाइफ से वीडियो कॉल में बात कर। बात कर। बात कर बे। अरे विश्टू कौन है ये लोग। बात करना बेचारी पूछ रही है हम लोग कौन है। जैसा बोल रहा हूँ वैसा कर तब ये बचेगा। वंदना देखो तुम मेरी चिंदा मत करना। फोन कट करो कोई बात में। मजाग चल रहा है क्या। मैं जो बोलूगा वो नहीं करना है। मेरा बॉस बोलेगा वो करना है। अब वो विडियो कौल करेगा। तन से सुननों वो क्या कह रहा है। हेलो डॉक्टर। क्या करना है। जल्दे बताओ मुझे। बताता हूँ। लेकिन पहले फोन कट किये बिना। स्टैंड पे रखो चाहे कुछ भी हो जाए हाथ स्टेरिंग विल से हटना नहीं चाहिए और ये कॉल भी डिस्करेक्ट नहीं होना चाहिए और अगर ऐसा हुआ तो तुम जानती हो कि तुम्हारे पती के साथ क्या हो सकता है गाड़ी खुमाओ और वापेस हॉस्पिटल जाओ ओके जाओ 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 घ्ड़ जाओ अग अग लो हुई आय अब होस्पिटल के अंदर जाओ और आइसीव पहुँचने तक किसी से बात मत करना आइसीव के अंदर जाने के बाद तुम सब को बाहर भेज़ दोगी गोगे दस्कैन रिपोट्स अब क्यामरा के सामने से हिलना मत आइस्टा इसे पूरा से बाहर दो नाइस्टा इसे पूरा सेटटिव से भर दो अब जाओ और यह सेडाटिव पेशेंट में इंजट कर दो जब तक इसकी हार्ट और पल्स रेट बनना हो तुम यहां से हिलोगी नहीं डॉक्टर यूल हाव तु स्टे ओन हुआ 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 है जिसने तुझे भेजा वह एडविन मोजस कहां पर है बता दे एडविन मोजस का मैं सिफ नाम जानता हूं वह कौन है किदर है उसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता मेरे दोस्त ने उससे मदद मांगी इसलिए मैं बाहर निकल पाया उसने मेरी मदद किये ना इसलिए मैं बे उसकी मदद कर रहा हूं मुझे जेल से चुड़ाने के लिए तुम लोगों ने किसी से साहता मांगी दिक्या क्योंकि जब से मैं जेल से चुटाओ तब से ही ये सब कुछ चल रहा है इसलिए मैं सब कुछ पूछ रहा हूं मुझे चुड़ाने के लिए तुम किस-किस से मिले मैं तो बहुत लोगों से मिला हूं लेकिन कोई भी काम में नहीं आया एक दिन एक शक्स ने मुझे किसी का नंबर आके दिया उसने बोला इस नंबर पर बात कर लो काम हो जाएगा उसके बाद ही आप रिलीज हो पाए उसके बदले तुम्हें क्या करने को कहा पुलीस हेटकॉर्टर्स के दिवार पे कुछ लिखने को कहा था हैल इस एमटी ओल्ड डेविल्स के उपर शेक्सपेर के कोई कहावत है मैं बस इतना ही जानता हूं मनु तुम्हारे पास उसका नंबर तो होगा हाँ यह रहा नंबर अरे यह नंबर तो मुद्टू का है तो इसके पीछे इसका हाथ है नए एडविन मोजस एडविन मोजस कौन है मुद्टू बताएगा आपना है वाविन मुद्ट सलेख नंहीं मुद्ट प्रूल वाविन थ didn't तो जिल रहा है वाव सच्ची what a surprise मुझे शेटी साब से मिलना है मिलने की इजाज़त चाहिए इसमें मेरी इजाज़त क्यों चाहिए जब जाहो चले आओ सच्ची तुम कब आने वाले हो इवनिंग में सच्ची भाई आर्या शेटी से आज आज आप मिलने जाएंगे आर्या शेटी से नहीं शेटी साब से ओ बात तो यह की है नहीं जब करना मैं तो सेटिंग कर आ रहा था बैठिये आप किस लिए मुझसे मिलना चाहते थे आखिर कौन है ये एडविन मोजिस आपको मारने के लिए क्यों तुला है एडविन मोजिस और मेरे बीच की दुश्मनी मेरे एक लौते बेटे की वज़ा से शुरू हुई बेटी मेरा बेटा डौक्टर अरुन शेटी ड्रक्स के खिलाफ लड़ाई लड़ता था इसलिए अपने आप ही वो एडविन मोजिस का दुश्मन बन गया और उसके हाथों मारा गया और उसके जाने के बाद एडविन मोजिस की तबाही मेरा लक्ष था फेदानता आई पीएस के साथ मिलकर मैंने उसे बहुत नुक्सान पहुचाया पर वो कभी हाथ नहीं लगा लेकिन एक तिन उसका करोडो रूपियों का ड्रक से भरा कंटेनर मेरे हाथ लग गया मुझे मालूम था कि उसे ढूंडता हुआ एक ने एक दिन वो जरूर आएगा लेकिन जानते हो मेरे प्लान को किस ने बिगाड़ा? आपके छोटे भाई ने कमिशनर ओफिस के दिवार पर उसने उनके लिए बकवास लिखी ये बात मुझे मेरे लोगों ने बताई मुझे लगा उसके पास मोजेस की इन्फॉर्मेशन है उसे उठाने से शायद मुझे कोई टिप मिल जाए इसलिए मैंने उसका किड्नैप करवा लिया मेरा प्लान था कि एडविन मोजेस से बारगेनिंग करूँगा पर आपने मेरा प्लान चौपट कर दिया उसके कहो कि वो अपने छोटे भाई को यहां से ले कर जाए मुझे मेरी बेटी वापस चाहिए बात सिर्फ लड़के को वापस करने की नहीं है साब तो फिर कुछ दिन पहले एडविन मोजेस का जो ड्रग कंटेनर तुमने चीना उसको भी वापस करो उसके कहने के बाद बिना सोचे वो कंटेनर मन्नू के साथ मुझे के बास भेजना पड़ा मुझे उनसे मिला हुआ था सिर्फ इसकी वज़े से एडविन मोजेस को पकड़ने का मेरा आखरी मौका भी मेरे हाथ से चला गया मैंने विदान्ता को सब कुछ पता दिया और उसने मुझे के ठिकाने पर रेड मारी पर बोला कि थोड़ा सा ही ड्रक्स मिला और कंटेनर उसे वहां नहीं मिला पुलिस भी कंटेनर ढूंड रही है विदान्ता अब भी आप पर शक कर रहा है समखल के रहीगा एडविन मोजेस का नाम लेकर कहता है आप और आपके दोस्त मुत्तु के साथ ये खेल खेल रहे थे और अब मेरे पास वो कंटेनर नहीं है ये बात जानने के बाद एडविन मोजेस मुझे मारना चाहता है और वो भी आपके सहायता लेकर आपको धमकी दिया आपके उपर दबाव बनाया गया कि कैसे भी प्रेशर में आकर आप वो कंटेनर बाहर निकाले अब आपके पीछे सिर्फ एडविन मोजेस ही नहीं है विदानता भी है उन्हें टिप कौन देता है आपके साथ रहने वाले आपके लोग उन्हें मालूम होई बिना ये काम होई नहीं सकता है बिस्निस में मेरे पिता जी ने एक काम की सीख दी थी आख मून कर किसी पे भरूसा मत करो बड़े से बड़े कारोबारी का अंद उसके खास आदमी के घद्दारी के कारण ही होता है दूआ करो दुश्मनों से तो आप समल सकते हो लेकिन दोस्तों के वार से भगवान ही आपको बचा सकता है अब सचिता नन को कुछ ना हो मैं अपने भगवान से प्रात्ना करूँगा मेरा दिल कहता है कि भगवान मेरी बात सुन लेंगे अरे सच्ची भाई सच्ची भाई आप यहां क्या कर रहा किसका फोन था अरे कुछ ने वो मार्केटिंग वालो का था ला मुझे दिखा क्या सच्ची भाई आपको मुछ पर विश्वास नहीं है विश्वास नहीं है मैं नहीं दिखाऊंगा भाई आप इतने जूर्प क्यों कर रहे हैं हमने आज सब्सक्ष्पाया है कि जो जोब कोर तो आओ अरिकल काचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचा जिर्था कि विश्णु और मनु से कहीं ज्यादा मैंने तुम लोगों पर वरोसा किया और तुम लोगों ने एडविन मोजस के साथ मिलकर पीछे से वार किया सच्छी भाई मैंने इनके पैर पकड़े थे कि प्लीज ऐसा मत करो सच्छी भाई को पता चलेगा तो क्या सोचेंगे तब य हारे शेटी को छोड़ाने से कुछ दिन पहले ही मुत्तु ने हम सबसे ये बोला मनु की साथ साथ शेटी से ये डील हुई थी कि एडविन मोजस का ड्रग्स एक कंटेनर में भरके शेटी वापस कर देगा हम लालच में आ गये थे सची भाई मुत्तु ने हमें धोखा दे द कर रहे हैं अब उसी कंटेनर के लिए वो बार-बार हमें फोन कर रहा है जब मुत्तु जिन्दा था भाई एडविन मोजस के साथ तब भी हमारा कोई रिष्टा नहीं था अब तो मुत्तु भी मर गया ये सच बोल रहा है सची भाई मुत्तु के मरने के बाद वो हमें लगा सजा मिल रही है सची भाई आप जाये ये गलती हमने किये सजा भी हमें ही मिलेगी कि अच्छे अच्छे मुत्तु अच्छे भी मुत्तु प्रॉपिन देख भी हमें हमें कि अच्छे फड़ी जाब भी हमें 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 है उस दिन मनू को लाने के लिए हम लोगों ने एक लॉरी मागाई थी, उसी दिन मुझे शक हो गया था इसलिए मैंने मुट्टू का पीछा किया और उस लॉरी की तलाश ही लिए उस लॉरी में करोणों की कीमत के ड्रग्स थे, मेरा शक सही निकला मुझे लगा ये मामला एडविन मोजेज और शेटी के बीच काई होगा तब तक मेरा शक तुम लोगों पर नहीं था कुछ भी हो मैं जानता था एक नेक दिन एडविन मोजेज इसके लिए बाहर निकले गए और इसलिए मैंने मुझे की लौरी को दूसरी लौरी से बदल दिया एडविन मोजेज ने इस फोन पर दुबारा फोन किया था उसे पता है कि कंटेनर मेरे पास है मुझे ने जितना पैसा मागा था उतने पैसे लेकर मैंने उसे यहाँ बुलाया है वो जरूर आएगा लेकिन पैसे क्यूं मांगे अगर पैसे नहीं मांगे तो उसे हम पर शक हो जाएगा वो इसे ट्रैप समझ कर कभी नहीं आएगा अटो कि भूरू झाहा हुझ झाहाः जर गाहा भूरू выпуск वो भूरू उिसे हुझ झाहा षाहार जीद मांगे और उसर थधे आए है एए फटाविसे पुआ बड़ पुआ जोए पूए भाग छोटना मतिसको! . . . . . . . . . हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है वे कर दो को अटा जुडे कर दो. अगर इने अरेस्ट करके कोड में पहुचाता तो भी कोई ससा नहीं मिलती पैसे और पावर से वकील बाहर निकाल लेता और दुबारा यही धंदा करते क्रिमिनल्स को स्पॉट पर मारना दाट्स माइ पॉलिसी सच्ची भाई ना भागो गणी अभर इको अपसे यच हो नहीं में वकीन प्रो सकता मताई को भी तो अ know कान! कान! सबस्ट कान! छचिटान! मैं सब्सक्राइख? छचिटान जाइख सब्सक्राइख? माराफ कर दो! बहुत बड़ी गलती हो गई परिकर, सच भाई, देर हो गई, अब कुछ नहीं हो सकता, सजा मिली है हमें, भाई का साथ देना, दोस्त, आफ परिकर, साला के उना, सिना समय हो रेखित कुछा से ज Past वोड़ी देना, स Пट्कु अहाई इट टहर दो कि हुआँ तुझे लगा तुझे कोई कभी पहचान नहीं पाएगा अपने एहंकार में तुने उस ड्रग डीलर को मार कर अपना एक सामराज्य खड़ा किया एडविन मोजेस का जूटा नाम इस्तेमाल किया ये तेरा सिर्फ अकेले का सामराज्य है अब इस खेल में तुझे खुद फंसने वाला है तुने शेटी को मारने की तीन बार कोशिश की सारे ड्रग माफियस को अकेले मार देने वाला वेदानता एपियस एक एडविन मोजेस को कैसे नहीं मार पा रहा है इस बात ने मुझे तुझ पर शक करने के लिए मजबूर किया फिर बड़ी चालाकी से तुने इसे हास्पिटल से बच निकलने दिया और तब मुझे यकीन हो गया मेरे रिश्टदारों का इस्तिमाल करके तुने मुझे अपने राष्टे पर लाने की नाकाम कोशिश की तेरी मौत को तुने खुद बुलाया है वेदान्ता मेरे परिवार ने जितनी भी तकलीफें उठाई है उससे ज़्यादा तकलीफें मैं तुझे पहुचाऊंगा याद रखना बाहर ड्रक से भरा कंटेनर तुझे चाहिए ना उसी के लिए तो आया है करोडों की कीमत की तेरी वो दौलत तेरे सामने ही आज जलके खाग हो जाएगी और तो अपनी आँखों से देखेगा है! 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 rewrite! प्णोप प्णोप टूप्ड टूप अर्णार्णास सच्छिमाए सच्छिमाए तेरी स्टाइल है ना क्रिमिनल को स्पॉट पे मारने की यह अच्छी पॉरिसी है लेकिन यह मेरी पॉरिसी रही है जो मेरे लोगों को मारता है उसे मैं अपने हाथों से मारता हूँ सच्छिता नन का कॉल है सर आपने जो काम बोला था वह हो गया लेकिन सर एडविन मोजस को हम जिन्दा नहीं पकड़ पाए वेदानता आपेस के हातों आज वह मारा गया भले ही वह मारा गया पर हमारे लिए अच्छी खबर है लेकिन एक और बुरी खबर है सर एडविन मोजस की गोली से वेदानता सर भी मारे गए ओ सुसेड वेदानता सर भी मारे गए